नमस्ते दोस्तों ममी की दुनिया में आपका स्वागत है आज हम करेल का करेला का सब्जी बनाना आपको बताएंगे तो उसके लिए हमने चोटा चोटा पीस में करेला को काट लिया है और आलू को हमने चोटा भी काट लिया प्याज भी चोटा काट लिया एक साइज में हमने क काट लिया है इस तरह करेली को धो कहीं काटा जाता है काटकर धोने से थुरा तीखा लगता है तो पर हाई मेरा गरम हो राइस में अब हम तेल डाल देते हैं तेल गरम अब इसमें मेथि डाल देते हैं नेती चटगे उसके पियाज दाल देते हैं उसके बाद करेला दाल देते हैं इसके बाद आलू दाल देते हैं इस रख करेला आलू का सज़ी बनाने से सीखा नहीं लगता है इसे बच्चे बड़े सभी खा लेंगे इसे स्वावनिता नमप और हल देते हैं और इसे हम चला देते हैं और इसे बाद देते हैं इस दो बाद ढ़के में इसे बाद गैस को हम मीडियम कर देते हैं अब अब कम ख्लेम पर यह करेला का सब्दी बनेगा देखें करेला का सब्दी बनकर तयार हुआ इस तरह बनाने से थीखा भी नहीं लगेगा आपका करेला का सब्दी बहुत अच्छा बनकर तयार होगा इसे सब बच्छे बहुत पसंद करेंगे अब चलिए हम गैस बन कर देते हैं, आप लोग के साथ हम सर्फ कर देते हैं करेला और अलू का सब्दी बन कर तयार हुआ, इसे इस तरह को आप लोग आपनाईएगा, इस तरह का बनाने से आप लोग को तीखा नहीं लगेगा और बहुत अच्छा सब्जी बन कर तयार होगा और इसे आप लोग बना कर अपने दोस्तों में सेयर कीजिएगा मेरे चाइनल को लाइक कीजिएगा, सेयर कीजिएगा, सबस्क्राइब कीजिएगा पिल्मी लिंगे गनेरे स्पिकर साथ अपता क्लिया, थैंक यू